हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। प्यारे दोस्तों, अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा क्योंकि आज का वीडियो काफ़ी खास होने वाला है। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे बीएड वालों के लिए क्या है तोहफा, second merit list हम लोग कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। बात रहा CCSU यानी कि chaudhary_charan_singh विश्वविद्यालय के द्वारा किन किन कोर्सों का रिजल्ट प्रकाशित किया गया है, इनके बारे में हम लोग विस्तार से जानने वाले हैं। तो अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको प्रत्येक अपडेट सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुँचाई जाती है। यहाँ पर साथ ही साथ आपको यहाँ पर सभी सब्जेक्ट के नोट्स व सजेशन भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो आइए हम वीडियो को प्रारंभ करते हैं। काफ़ी बारीकी से देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। और एक बार फिर से रिक्वेस्ट कर दूं, चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, एक ही वीडियो में हम लोग सारे न्यूज़ को कवर करने वाले हैं, आपको ढेर सारा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। तो अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा। सर्वप्रथम हम लोग जानेंगे बीएड। जी हाँ, बीएड के लिए क्यों है खास, तो मिली राहत। कुल मिला के अब बीस फीसदी बढ़ेंगे बीएड के मार्क्स, क्योंकि छात्रों के द्वारा जो है नाराज़गी जताई गई थी। उस नाराज़गी को ध्यान में रखते हुए आप सभी को बीस फीसदी जो है ट्वेंटी फीसदी बढ़ेंगे आपके बीएड में मार्क्स। वो कैसे, कुल मिला के आप बात करते हैं बीस प्रतिशत बढ़ेंगे मार्क्स। अब स्टूडेंट को उनके लिखित परीक्षा के नंबरों में पंद्रह से नहीं बल्कि बीस प्रतिशत बढ़ाकर दिए जाएंगे। रजिस्ट्रार धीरेन्द्र कुमार वर्मा ने बताया कि सभी स्टूडेंट के हित को ख्याल में रखते हुए जो है नंबर के प्रतिशत को बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और कुल मिला के तीस हज़ार से अधिक को ये राहत मिली है। प्यारे दोस्तों, ये खबर नंबर हमारा पहला था। अब नेक्स्ट खबर की ओर चलते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं खबर नंबर टू यानी कि मेरिट लिस्ट। जी हाँ, विद्यार्थियों को कम मिला समय, प्रवेश हुए कुल मिला के पैंतीस हज़ार विद्यार्थी, ठीक है। समय भी बहुत कम था क्योंकि तीस सितंबर को आप मेरिट लिस्ट प्रकाशित करते हो, बोलते हो कि एक अक्टूबर में आप सभी का एडमिशन हो जाना चाहिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट वालों का, फिर आप चार अक्टूबर उसका टाइम बढ़ा के देते हो, तो समय कम मिला जिस वजह से पैंतीस हज़ार विद्यार्थियों ने एडमिशन लिया। अब बात करते हैं second merit list कैसे देख पाएंगे, ठीक है। अट्ठाईस सितंबर को देर रात पहली कटअप जारी करने और उनतीस सितंबर को एडेड राजकीय कॉलेज में प्रवेश नहीं होने से छात्रों को पहली मेरिट लिस्ट में कम से कम समय मिला, ठीक है। वहीं बात कर लेते हैं, विश्वविद्यालय ने अंतिम तिथि चार अक्टूबर तो कर दी, लेकिन आज वो कल छुट्टी होने के प्रवेश से तीस सितंबर और एवं चार अक्टूबर को ही प्रवेश कराने का उचित समय मिला, ठीक है। विश्वविद्यालय में पहली में यानी कि पहली मेरिट लिस्ट के हिसाब से कुल मिला के पैंतीस हज़ार तिरानवे विद्यार्थियों ने प्रवेश लिया, ठीक है। इसके बाद इसमें अकेले शुक्रवार को कुल मिला के तेरह हज़ार छियासी प्रवेश हुए। मेरठ में कुल मिला के प्रवेश की संख्या जो है अंठावन सौ सत्तावन है, ठीक है। अब बात करते हैं second merit list की, क्योंकि विद्यार्थियों को काफ़ी इंतज़ार है अपने सेकंड मेरिट को लेकर, तो सेकंड मेरिट की बात कर सकते हैं। जी हाँ, पाँच को आ सकती है दूसरी मेरिट लिस्ट, ठीक है। यदि प्रवेश की अंतिम तिथि नहीं बढ़ी तो विश्वविद्यालय पाँच अक्टूबर को दूसरी कटअप जारी कर सकता है। वही बात कर लेते हैं, विश्वविद्यालय की ये आखिरी कटअप हो सकती है। जी हाँ, second merit list ही उसका आखिरी कटअप हो सकती है। इसके बाद विश्वविद्यालय ओपन मेरिट जारी करने पर विचार कर रहा है। बीते वर्षों की बात करें तो यह प्रक्रिया अपनाई गई थी। सेल्फ फाइनेंस और प्रोफेशनल कोर्स के कॉलेजों में अधिकांश पंजीकृत छात्र पहली मेरिट लिस्ट में आ चुके हैं। ऐसे में दूसरी मेरिट मेरिट में एडेड राज्य के कॉलेज के ही फोकस रहेंगे। तो आप सभी जैसे ही पाँच तारीख को आप सभी का मेरिट लिस्ट प्रकाशित किया जाता है, इस चैनल के माध्यम से आपको बिल्कुल लाइव बताया जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं रिजल्ट की। ठीक, ये न्यूज़ नंबर थ्री है हमारा। ठीक है, पहले बा, बात करेंगे बीएड की, इसके बाद बात करते हैं BA BSc BCom second year. दूसरे चरण की सीटों के आवंटन का परिणाम जारी हो चुका है। लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा प्रवेश प्रदेश के सरकारी व प्राइवेट कॉलेजों में बीएड प्रवेश के लिए आयोजित की जा रही काउंसलिंग दूसरे चरण की सीट आवंटन का परिणाम बृहस्पतिवार को जारी कर दिया गया। इसमें कुल मिलाकर चौरा चौवालीस हज़ार चार सौ सत्रह अभ्यर्थियों ने चॉइस लॉक किया था। ठीक है, ये अब तक की सबसे बड़ी अपडेट है। और बात रहा प्यारे दोस्तों BA BSc BCom second year वो फर्स्ट ईयर, इसके बाद पीजी फाइनल ईयर का रिजल्ट। तो इसके बारे में जैसे रजिस्ट्रार धीरेन्द्र कुमार के द्वारा बताया जा रहा था कि एक या दो दिन में रिजल्ट प्रकाशित कर दिया जाएगा, परंतु अभी तक ऐसा कोई अपडेट नहीं आ रहा और मुझे भी नहीं लग रहा कि ये एक या दो दिन कब आएगा। ठीक है, तो इसके बारे में कुछ भी नहीं बोला जा सकता। जैसे ही रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा हम इस चैनल के माध्यम से आपको अपडेट देंगे। फिलहाल आप सभी एक ही काम करो, वेट। ठीक है, क्योंकि वेट ही सर्वोपरि है। अभी तक कोई अपडेट नहीं आ रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care, जय। और आपके मन में यदि कोई सवाल है तो कमेंट करके बताइएगा। Bye bye.